भी ये साफ हो जाएगा कि जनता ने किसे बहुमत दिया है।
धान का कटोरा कहलाने वाले छत्तीसगढ़ में भी बस एक रात के बाद ही कल सुबह से जनता दर्ज करने लगेगी अपना फैसला। यूँ तो छत्तीसगढ़ में 90 विधानसभा सीटें हैं, लेकिन कल होने वाले चुनाव के दूसरे और आखिरी चरण में 70 सीटों पर उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला मतदाता करने लग जाएँगे।
उन्नीस जिले, सत्तर सीट, नौ सौ अट्ठावन प्रत्याशी, एक करोड़ तिरसठ लाख मतदाता और अठारह हजार आठ सौ छह मतदान केंद्र। कल यानी 17 नवंबर को सूबे की 90 में से 70 सीटों पर होने वाले लोकतंत्र के महापर्व का यही खाका है। 7 नवंबर को 20 सीटों पर हुए मतदान के बाद अब बारी उन 70 सीटों पर होने जा रहे चुनाव के लिए मतदाता की आ गई है। किसे पहनाना है ताज या किसकी किस्मत में है राजयोग, इसे तय करेंगे मतदाता, क्योंकि वादों दावों का दौर बीता, प्रचार हुआ खत्म, अब बेला मतदान की है। वो लम्हा अब बहुत करीब है जब सबको चुननी है अपनी सरकार। इस चरण में सीएम भूपेश बघेल और डिप्टी सीएम टीएस सिंहदेव की सीट पर भी मतदान होगा, तो साथ ही मुख्यमंत्री समेत कुल 10 मंत्रियों की साख भी दांव पर लगी हुई है। दिलचस्प और त्रिकोणीय मुकाबला पाटन का बताया जा रहा है, जहाँ सीएम के सामने उनके ही भतीजे बीजेपी से उम्मीदवार हैं, तो जोगी कांग्रेस से अमित जोगी भी जोर मारने के लिए अखाड़े में तैयार हैं। उधर विधानसभा अध्यक्ष चरणदास महंत की सीट पर भी शुक्रवार को वोटिंग होगी, लेकिन इसके साथ-साथ बीजेपी के दूसरे धुरंधरों के भाग्य का फैसला भी कल जनता करने वाली है, जिसमें केंद्रीय मंत्री रेणुका सिंह का नाम भी शामिल है। उनका मुकाबला कांग्रेस के गुलाब कमरो से हो रहा है, तो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष और सांसद अरुण साव के साथ-साथ सांसद गोमती साय भी चुनाव के रण क्षेत्र में ताल ठोंक रही हैं। वहीं बीजेपी के पूर्व मंत्री प्रेम प्रकाश पांडे, राजेश मूणत और बृजमोहन अग्रवाल सरीखे बड़े चेहरों के भाग्य का फैसला भी मतदाता को ही करना है। उम्मीदवारों की बात करें तो सबसे ज्यादा 26 प्रत्याशी रायपुर पश्चिम विधानसभा सीट पर खड़े हुए हैं, जबकि डोंडी लोहारा में सबसे कम 4 प्रत्याशी अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। छत्तीसगढ़ में किसान, कर्ज माफी और धान के मुद्दे के बाद अब फ्री बिजली और गैस सिलेंडर में 500 की छूट जैसे मुद्दे की खूब गूंज रही और सबके वादों और दावों को जनता ने समझा भी और परखा भी। लेकिन अब गेंद सिर्फ और सिर्फ वोटर के पाले में है, क्योंकि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और टीएस सिंहदेव की जोड़ी भरोसे के नाम पर वोट मांग रही है, तो भाजपा वादा खिलाफी और भ्रष्टाचार के आरोपों के साथ मैदान में है। हालाँकि अब सबके भाग्य का फैसला मतदाता को ही करना है, तभी तो प्रत्याशी भी समझ रहे हैं बस एक रात का इंतजार, ईवीएम में होगी सरकार। Bureau report, news 18।
News18 के एजेंडा कार्यक्रम में अमीश देवगन के सवाल पर बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा कि बीजेपी पार्टी और सरकार की सराहना हो रही है। उन्होंने कहा कि एमपी में एंटी इनकम्बेंसी नहीं है, लाडली बहना योजना की सराहना हो रही है।
Madhya Pradesh में आप, अ, 18 साल से शासन में हैं, क्या आपको लगता है कि इस बार भारतीय जनता पार्टी के साथ और कांग्रेस के साथ आपकी बीजेपी और कांग्रेस की एक कड़ी टक्कर है, क्योंकि 18 साल से आपका शासन है और इस बार कमलनाथ कह रहे हैं कि हमारी सरकार चोरी करी इन्होंने, इस बार बीजेपी को सबक सिखाना पड़ेगा।
कुछ नहीं, वो बेचारे बोलते रहते हैं, उनकी पार्टी कितना सुनती है वो, वो खुद ही जानते हैं, तो उनके बारे में मैं क्या बोलूं। लेकिन सच्चाई ये है कि भारतीय जनता पार्टी, पार्टी के रूप में भी और सरकार के रूप में जो भारतीय जनता पार्टी के सरकार ने शिवराज जी के नेतृत्व में जो काम लोगों के लिए किया है उसको सब दूर सराहना मिली है, ताकत मिली है। Madhya Pradesh में एंटी इनकम्बेंसी नहीं है, प्रो इनकम्बेंसी है, यह बात स्पष्ट रूप से आती है।
पर, पर आप, आपने वहां पे फ्री की पॉलिटिक्स का सहारा लिया है, आप उसका विरो-, विरोध करते हैं। मैं आपको बता रहा हूं, लाडली बहनों को जो आर्थिक मदद दे रहे हैं, लास्ट 3 महीने में जो Madhya Pradesh शासन ने फैसले लिए वो ऐसा दिखा रहा था कि डेस्परेशन थी भारतीय जनता पार्टी में या फिर कोई डर था?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। महिलाओं का सशक्तिकरण करना यह हमारा उद्देश्य रहा है और लाडली बहना योजना उसका एक, एक रास्ता रहा है और उसको सब दूर सराहा गया है और ये बताता है कि किस तरीके से गरीब महिलाओं को इस आर्थिक मदद के कारण उनके परिवार में उनको ताकत मिली है, यह भी बताता है।
लोक गायिका नेहा राठौर रायपुर पहुंची, जहां पर उन्होंने लोगों से लोकतंत्र के महापर्व में हिस्सा लेने की अपील की। नेहा राठौर से बात की हमारी संवाददाता ममता लांजीवाल।
नेहा राठौर हमारे साथ हैं और जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है और अपने कह सकते हैं कि रचनाओं को लेकर, कविताओं को लेकर खासतौर पे वो देश भर में जानी जाती हैं। छत्तीसगढ़ वो आई हुई है और कल छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव है। सबसे पहले तो हम उनसे कहेंगे, जिस तरह से News18 लगातार अपील कर रहा है कि वोट दीजिए और वोट आपको किन्हें देना है ये आपका विवेक है, लेकिन ये जरूर है कि ऐसा प्रत्याशी चुनिए जो आपके भविष्य में आपकी जो बुनियादी जरूरतें हैं उसका ध्यान रखे, आपको ख्याली पुला जो सब्ज बाग है वो ना दिखाए। नेहा, सबसे पहले तो हम चाहेंगे कि जो हमारे दर्शक हैं, चूंकि कल वोटिंग भी है, और आप एक बार उन्हें अपील भी कर दीजिए, क्यों जरूरी है वोट करना?
हाँ, मैंने आज से लगभग हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल डेढ़ दो साल पहले इस गीत को लिखा था। अभी मैं सुना दे रही हूँ, पूरा तो याद नहीं लेकिन दो दो लाइन में जरूर सुनाऊंगी। अरे काकी ए कक्का ए चाची चचा सुना मोरे भैया ना, ए काकी ए कक्का ए चाची चचा सुना मोरे भैया ना, अरे वोट देवल अधिकार ह तोहार त वोट देवे जइहना, वोट देवल अधिकार ह तोहार त वोट देवे जइहना। जिस राज्य में मैं गा देती हूँ तो अगर ये एफआईआर जैसी चीज़ें ना हो, धमकी ना मिले, नोटिस ना मिले, तो लगता है कि अच्छे से नहीं गाया है। तो ये सब पुरस्कार है मेरे साथ, ये सब लगा रहता है। अब अच्छा अच्छा लगता है।
अच्छा लगता है। अब कोई रिएक्ट, रिएक्ट नहीं करता तो आपको लगता हो कि कुछ ऐसा बोला नहीं क्या कि जो समझ में आया हो?
<laughs> नहीं, ऐसा भी नहीं है, लेकिन हाँ, अब जो है सो यही है।
ऐसा है क्या?
हाँ, मैं, मैं, मैं बेरोजगारी वाला ही, हाँ मैं सुनाती हूँ।
पूरा। हाँ, यहाँ पे मुद्दा भी है, दोनों ही पार्टियां दावा करी, कांग्रेस कह रही हमने बेरोजगारी खत्म कर दी, बीजेपी कह रही कि बेरोजगारी बढ़ गई।
हाँ बिल्कुल। देखिए, चुनाव के टाइम पे ये सब बोलते रहते हैं, हवा हवाई बातें हैं, बहुत यकीन नहीं करना है। मैं बेरोजगारी का गीत सुनाती हूँ। अरे भीख नाही हक सरकार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला, अरे देश के इकोनॉमी के बैठ गइल भट्ठा, आंख खोल देख मलिकार हउए झूठा, खेत बारी जमीन ना बधार मांगिला, बेरोजगार बानी साहेब रोजगार मांगिला।
तो ये है नेहा राठौर और जाहिर तौर पर महंगाई और बेरोजगारी पे भी उन्होंने बताया कि क्या स्थिति है और जाहिर तौर पे आप कल जब वोट करने के लिए जाएं तो ये तमाम मुद्दे आप ध्यान में रखिए। और उन्होंने कहा कि आपका हक है और वोट हर किसी को करना चाहिए। और, और भी मुद्दों पे हमने उनसे बात की कि किस तरह की मुश्किलों का सामना करना पड़ता है जब आप सच बोलते हैं आज की राजनीति में। कैमरा पर्सन मनीष के साथ ममता लांजेवार, News18 Chhattisgarh, रायपुर।
और चलिए बढ़ते हैं आगे और इंदौर के पलासिया की बात कर लेते हैं। इंदौर के पलासिया चौराहे पर वोट परसेंटेज, क्योंकि शहरी इलाका है तो यहाँ वोट परसेंटेज बढ़े, इसको बढ़ाने के लिए खूबसूरत वॉल पेंटिंग तैयार की गई है। इस वॉल पेंटिंग से ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी मिथिलेश कुमार गुप्ता।
आइए हम सब मिलकर लोकतंत्र का उत्सव मनाते हैं। इंदौर के पलासिया चौराहे पे मैं मौजूद हूँ, देश का सबसे स्वच्छ शहर इंदौर। और ये तस्वीर आप देखिए, पलासिया चौराहे पर ये तस्वीर लगी हुई है, एक वॉल है और उस वॉल पर ये पेंटिंग की गई है, क्योंकि 17 तारीख मतदान का दिन। और आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत मैसेज लिखे गए हैं। इंदौर बनेगा वोटिंग में नंबर 1। मतदान सबका अधिकार है, हमने ये ठाना है, वोटिंग बूथ पर सबको लाकर वोट डलवाना है। वोट जरूर दीजिए, ये देश आपका है, ये जिम्मेदारी है आपकी है, ये जिम्मेदारी आप कभी मत भूलिएगा। जन जन को जागरूक कराना है, शिक्षित बनाना है कि वो इस देश को बेहतर चुन सके, यानी जो प्रत्याशी है उन्हें बेहतर चुने, ये देश हमारा है। तो आप मैसेज देखिए और इसमें लिखा हुआ है, आइए वोटिंग का त्यौहार मनाएं, इंदौर को मतदान में भी नंबर 1 बनाएं।
पूरा भारत जो है आपको इन तस्वीरों में नजर आएगा। एक वॉल है और उस वॉल के ऊपर ये पेंटिंग की गई है, बहुत खूबसूरत पेंटिंग की गई है और हर एक लोग को जागरूक करने का प्रयास किया जा रहा है जो मतदान करते हैं। मतदान की एक खूबसूरत तस्वीर है और मतदान क्यों किया जाता है, उसके क्या फायदे हैं और ये कितना बड़ा अधिकार है, ये सब कुछ इसमें दर्शाया गया है कि आपका एक जो अधिकार है यानी मतदान का जो अधिकार है वो कितना जरूरी होता है, वो कितना फायदेमंद होता है इस देश के लिए, उसके क्या-क्या कुछ फायदे हैं और सबसे बड़ी बात है देश के लिए कितना जरूरी है वोट डालना। इन तस्वीरों से आप समझ सकते हैं। Video journalist Mithilesh Gupta, news 18 Indore.
तो इंदौर सफाई में नंबर वन है, एक्यूआई में नंबर है, वन है और मतदान में भी नंबर वन बनने की तैयारी कर चुका है। इधर कोरबा की बात करते हैं, जहां पर पुलिस ने चुनाव से पहले बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया, वाहन चेकिंग की और एक गाड़ी से छह लाख साठ हजार रुपए कैश यहां बरामद किया गया। और नर्मदापुरम से खबर, जहां पर सोहागपुर विधानसभा के माखन नगर में विवाद का मामला सामने आया। दरअसल यहां पर बीजेपी के चुनाव कार्यालय में कुछ युवाओं ने तोड़फोड़ की। तोड़फोड़ का वीडियो सामने आया है, जिसके बाद सोहागपुर बीजेपी प्रत्याशी समेत बड़ी संख्या में लोग थाने पहुंच गए। कलेक्टर और एसपी समेत बड़ी संख्या में पुलिस बल मौके पर मौजूद रहा। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
आने आने वाला विधायक कुछ ऐसा होना चाहिए जो जनता की हर समस्या का समाधान करे, छोटी छोटी समस्या जनता की वो हल करे, हमारे क्षेत्र में स्वास्थ्य सेवा अच्छी करे, हाँ युवाओं के लिए नए रोजगार के अवसर प्रदान करे जिससे युवा आगे बढ़ सके।